Dosto Vivo T1 5G हाथ में आ चुका है। ये वीवो का एक ऑनलाइन सेंट्रिक स्मार्टफोन है। इस फ़ोन ने मैं कहूँगा मुझे पूरी तरह से कंफ्यूज कर दिया, क्योंकि यहाँ पर कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि मुझे मस्त लगी हैं अपने प्राइस पे, लेकिन कुछ चीज़ें यहाँ पर ऐसी भी हैं जो कि आपके लिए डील ब्रेकर हो सकती हैं। क्या कैसा है सब बताता हूँ आपको, वीडियो को एंड तक ध्यान से देखिएगा। मैं इस फ़ोन को पिछले कुछ दिनों से यूज़ कर रहा हूँ, तो मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा ये मैं आपके साथ शेयर करूँगा। बात करते हैं फाइव मेजर पॉइंट्स के बारे में। हमारा पहला पॉइंट है Design और Build Quality. देखो Design में कोई दिक्कत नहीं है, ये आप देख सकते हैं। मैट फिनिशिंग दे रखी है बैक साइड पे और फ़ोन यूज़ करने में बहुत ही लाइट वेट है। वेट आप ये देख सकते हैं कितना है फ़ोन का। और यहाँ पर आपको मिलता है बॉक्सी Design जो कि यूज़ करने में बहुत ही कंफर्टेबल फील होता है। तो Design बिल्ड के मामले में थम्स अप है मेरी तरफ से। इस फ़ोन का प्राइस है पंद्रह हज़ार, four G B RAM, one twenty G B storage वहाँ पर आपको दे रखी है। तो ऐसे में मैं कह सकता हूँ इस प्राइस के हिसाब से Build Quality इसकी ज़बरदस्त लगी है मुझे। अब बात करते हैं Display के बारे में, ये हमारा सेकंड पॉइंट है। दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो वीडियो को लाइक करके Subscribe करना मत भूलिएगा और मुझे बताना कमेंट्स में कि आपको ये फोन प्राइस के हिसाब से कैसा लग रहा है। अगर आपको सेम सेगमेंट में कोई फ़ोन लेना हो तो आप ये फ़ोन लेंगे या फिर जाएंगे iQOO Z3 के साथ। आगे बताऊंगा इन दोनों में क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। आप कमेंट करो, वीडियो को लाइक करो, हम आगे बढ़ते हैं वीडियो में। देखो मुझे सबसे बड़ी कमी इस फोन का Display ही लगा है। यहाँ पर आपको मिलती है ड्यू ड्रॉप नॉच, जबकि आप जानते हैं आज की डेट में इस रेंज में, मतलब बल्कि दस हज़ार में भी हमें पंच होल Display मिलता है। तो ऐसे में ये जो नोच है ना, ये मुझे काफ़ी ओल्ड स्टाइल लगती है यूज़ करने में। तो इसको तो मुझे लगता है वीवो को बिल्कुल नहीं देना चाहिए था इस प्राइस सेगमेंट पे। और आपको बेजल्स भी यहाँ पर उतने कम देखने को नहीं मिल रहे हैं। नीचे चीन आप देख सकते हैं फ़ोन की थोड़ी बड़ी आपको दे रखी है। वैसे ये आईपीएस पैनल है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको दे रखा है और आपको मिलता है टू फोर्टी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट। एमोलेड तो नहीं है बट आईपीएस के हिसाब से जो Display की क्वालिटी है वहाँ पर मुझे कोई कमी देखने को नहीं मिली। अच्छा Display लगा मुझे क्वालिटी के हिसाब से। कलर रिप्रोडक्शन इसका अच्छा है और व्यूइंग एंगल भी ठीक है इसके आईपीएस के हिसाब से। देखो अच्छी बात मुझे ये लगी है जो यहाँ पर वन ट्वेंटी हर्ट्ज है उसको ये फ़ोन बहुत ही अच्छे से हैंडल कर पा रहा है। ये Performance यहाँ पर टॉप क्लास की है। यही हमारा नेक्स्ट पॉइंट है। इस फोन में है स्नैपड्रैगन 695। इसके दोस्तों नंबर पे आप बिल्कुल मत जाना, नंबर है 695, बट आप इसको कंपेयर कर सकते हैं स्नैपड्रैगन 750 या फिर 768G, इनके बीच में ये सेट हो जाता है। उस लेवल की Performance यहाँ पर आपको मिल जाएगी। गेमिंग की कैपेबिलिटीज यहाँ पर बहुत अच्छी आपको देखने को मिलती हैं। मस्त वाली गेमिंग, नॉर्मल यूज हो आपका या आपको गेमिंग करनी हो, कहीं पर आपको शिकायत नहीं होने वाली है। टू फोर्टी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट गेमिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो मैं बोल सकता हूँ पंद्रह हज़ार में ये बहुत ही ज़बरदस्त वाला गेमिंग फ़ोन बन चुका है। ये है कि जो इसकी यूआई एनिमेशन है वो मुझे उतनी पसंद नहीं आई है, उसको देखकर वन ट्वेंटी हर्ट्ज की पूरी तरह से फील नहीं आती है। वैसे यहाँ पर कोई लैग वगैरह नहीं है वन ट्वेंटी हर्ट्ज में, बट एनिमेशन अच्छी होती तो और भी मज़ा आता इसको यूज़ करने का।
बाकी जब आप यहाँ पर हैवी गेमिंग करेंगे, फ़ोन आपका गर्म होगा तो ये ठंडा भी जल्दी से हो जाएगा, because यहाँ पर 5 लेयर कूलिंग सिस्टम लगाया गया है। ये भी मुझे बहुत अच्छी बात लगी है इसकी। तो कुल मिला के Performance को भी थम्स अप है मेरी तरफ से। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है इस फोन का Camera. तो वो यहाँ पर रियल में आपको मिलता है ट्रिपल Camera सेटअप और प्राइमरी Camera है 50 मेगापिक्सल का। अब देखो वैसे मैं इसकी Camera क्वालिटी देखता हूँ तो मुझे कोई दिक्कत नहीं लगती है, कलर्स डायनेमिक रेंज इसके काफ़ी अच्छे हैं, अच्छे से ये सब कैप्चर कर पा रहे हैं। लेकिन वाइड एंगल Camera यहाँ पर नहीं है, ये मैं कह सकता हूँ एक बहुत बड़ी कमी है। आज की डेट में हमें वाइड एंगल लेंस इस प्राइस पे आराम से देखने को मिल जाता है, ऐसे में यहाँ भी वाइड एंगल लेंस होना चाहिए था। दूसरा, इस फोन में कोई स्टेबलाइजेशन आपको नहीं मिल रही है, ना ही फ्रंट Camera में ना ही रियर Camera में। देखो आप ये वीडियो क्वालिटी देखो, बिल्कुल स्टेबल फुटेज नहीं आती है इसमें। ई I S मेरे अकॉर्डिंग इस फोन में होना चाहिए था। साथ में आप इस फोन से फोर के वीडियो भी कैप्चर नहीं कर सकते हैं, ना फ्रंट ना रियर Camera से। तो ये कुछ चीज़ें हैं Camera में जो मुझे लगता है कमी आपको देखने को मिलेगी। ये डील ब्रेकर भी है काफ़ी लोगों के लिए, खासकर ई I S का ना होना। वैसे Camera क्वालिटी आप फ्रंट Camera भी देख सकते हैं, ठीक है, डिटेल्स में आपको दिक्कत नहीं आएगी कोई भी। हाँ यह है कि वीडियो में मैंने देखा है थोड़ी बहुत शार्पनेस ज़्यादा देखने को मिलती है, बट वैसे कलर्स वगैरह अच्छे कैप्चर कर लेते हैं। Camera के बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट है इस फोन की Battery. यहाँ पर आपको मिलती है 5000 एम एच की Battery और आपको मिलता है 18 वोल्ट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट। यहाँ पर 2 घंटे लगते हैं इस फोन को फुल चार्ज होने में, तो चार्जिंग भी मेरे अकॉर्डिंग इंप्रूव होनी चाहिए थी। वैसे जो Battery की क्वालिटी है, Battery बैकअप है, उसमें कोई आपको शिकायत नहीं होगी। टॉप क्लास का Battery बैकअप मिलता है इस फोन में। जो स्नैपड्रैगन 695 है वो काफ़ी ज़्यादा पावर एफिशिएंट है, ये मैं आपको कह सकता हूँ। 6 नैनोमीटर पे बना हुआ है ये प्रोसेसर। बाकी सिंगल Speaker आपको इस फोन में मिलता है, इसकी भी क्वालिटी मुझे उतनी पसंद नहीं आई है। तो मैंने बता दिया आपको Display, Camera, Build Quality क्या मुझे अच्छा लगा और क्या मुझे कमी लगी इस फोन में। साथ ही मैं आपको ये कहना चाहूँगा, अगर आप 15,000 भर रहे हैं इस फोन के लिए तो मेरे अकॉर्डिंग आपको इसकी जगह पे iQOO Z3 लेना चाहिए। वो भी आपको पता है वीवो का ही सब ब्रांड है। ऑफर्स में वो फोन आपको 15-16 के बीच में आराम से मिल जाता है। वो फोन दोस्तों हर पॉइंट में आ गया है Vivo T1 5G के कंपैरिजन में। चाहे आप देख लो उसका मतलब I P S panel काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, इसका भी ठीक है, बट उसका नेक्स्ट लेवल है इसके कंपैरिजन में। उसका Camera टॉप क्लास का है, ई I S वगैरह सब आपको वहाँ पर मिल जाता है। फोर के वीडियो भी आप उस फोन से रिकॉर्ड कर सकते हैं। साथ में उसकी जो Performance है वो भी इससे बेटर आपको मिल जाती है। वहाँ पर है स्नैपड्रैगन 768G। गेमिंग की जो Performance है वो ज़्यादा बेटर मिलती है आपको उस फोन में इसके कंपैरिजन में। तो मेरे अकॉर्डिंग तो वो एक बेटर ऑप्शन है Vivo T1 से अगर आप कंपेयर करते हैं तो। वो अगर आपको मिलता है ना 15-16 में तो वो आप देख लीजिए फ़ोन। बाकी ये फ़ोन के बारे में कहूँगा 15,000 प्राइस अच्छा है फ़ोन का, लेकिन जो ये चीज़ें हैं ना कॉम्प्रोमाइज़ आपको करना पड़ रहा है वो मुझे मज़ा नहीं आया देखकर, खासकर इसके Camera में जो कॉम्प्रोमाइजेज हैं और इसके Display में जो नोज आपको दे, दे रखी है पुराने स्टाइल की नोज। आप बताओ आपका इसके बारे में क्या ओपिनियन है, आपको ये फ़ोन प्राइस के हिसाब से कैसा लगा। और दोस्तों 5G यहाँ पर आपको मिलता है और टू फाइव जी बैंड आपको मिलते हैं Vivo T1 5G में, और ये बन चुका है इस सेगमेंट का स्लिमेस्ट 5G स्मार्टफोन।
और दोस्तों कुछ टाइम पहले हमने देखा था ऑनलाइन सेंट्रिक फोन वीवो का वीवो Z1 Pro। वो फोन दोस्तों अपने सेगमेंट का एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन था। आपको सेम प्राइस पे जो फीचर्स मिल रहे थे वो और कोई प्रोवाइड नहीं करवा रहा था उसी प्राइस सेगमेंट में, बट यहाँ पर आपको ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलेगा। हमें सेम सेगमेंट में और भी फ़ोन मिल रहे हैं जहाँ पर हमें इससे बेटर या फिर इस लेवल के फीचर्स दे रखे हैं फ़ोन में। मैं उम्मीद करता हूँ आपको कुछ हेल्प मिलेगी आज की वीडियो से। अगर आपको हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.